अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ Chicken Cutlets की रेसिपी शेयर करूँगी। आप इसको एक बार ट्राई करें, ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएँगे और आप देखेंगे बहुत थोड़े से हमारे ये काफ़ी सारे कटलेट्स बनके तैयार हो जाएँगे। एक कप हमने बॉयल और श्रेडेड किया हुआ चिकन लिया है। थोड़ी सी हमने ये Hari pyaz ली है, दो table spoon Hara dhaniya और दो table spoon हमने Pudina लिया है। Hari pyaz नहीं है तो आप इसकी जगह जो हम घर में प्याज इस्तेमाल करते हैं वो ले लें। अब हम इसमें कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। एक टीस्पून kali mirch का पाउडर, एक टीस्पून कुटी हुई laal mirch, एक टीस्पून Chaat masala पाउडर, दो से तीन हमने बारीक कटी हुई हरी मिर्च ली है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। एक हमने ये उबला हुआ आलू लिया है, इसको हम ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। आप चाहें तो हाथ से इसको मैश कर लें। आलू को हमने ग्रेट कर लिया है और अब हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। चिकन में हमने सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है। हाथों को हम ऑयल से ग्रीस करेंगे और थोड़ा सा पोर्शन लेके हम इसके कटलेट्स बना लेंगे। आप चाहें तो इसके रोल बना लें या फिर आप इसको इस तरह से गोल टिक्की का शेप दे दें। एक हमने Anda लिया है, इसको हम फेंट लेंगे। टिक्की को हम अंडे में कोट करेंगे यानी डिप करेंगे। उसके बाद हम इसको Bread crumb से कोट कर देंगे। हल्का सा हम इसको इस तरह से प्रेस करेंगे जिससे कि ये अच्छे से इस पर चिपक जाए। ऑयल को हमने पहले ही गर्म करने के लिए रख दिया था, तो अब हम अपने कटलेट्स को इसमें फ्राई कर लेंगे। इनको हम मीडियम फ्लेम पे अच्छा सा कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। देखिए हमारे जो कटलेट्स हैं बहुत ही अच्छे से सिक गए हैं। अब हम इनको निकाल लेंगे और ये कितने ज़्यादा ज़बरदस्त लग रहे हैं, बहुत ही शानदार, Crunchy और Crispy हमारे ये कटलेट्स बनके तैयार हुए हैं। आप इसको एक बार ट्राई करें, ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएँगे। रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।